चल पड़ूँगी। अभी तो नहीं स्लिप हो रही। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। हम भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो जी ये मैं जा रही हूँ ग्रॉसरी के लिए 2022 Ki Pehli Grocery और Pakistan se anay ke baad की जो हमारी पहली ग्रॉसरी थी, सब कुछ ख़त्म हुआ हुआ था। फिर आपको पता है कि <laughs> सामान लेके आना था, नाश्ता वगैरह करके, तो फिर हम लोग निकले अब सामान लेने के लिए, घर की जो चीज़ें थी, खाने पीने का सामान। और हरीम को हमने अपने साथ लिया है, ये तो हमारे साथ जाती है जैसे कि आपको पता है। अनाया, अब्दुल्ला और हुज़ैफ़ा को घर पर छोड़ा है। अनाया वैसे भी सो गई थी क्योंकि वो सुबह जल्दी उठी थी, तो फिर अब वो सोई हुई थी, तो हमने कहा हम इतनी देर में होकर आ जाते हैं। अब्दुल्ला हुज़ैफ़ा उसको संभाल लेते हैं, वो रह जाती है। हरीम है ना, ये उनको तंग करती है थोड़ा सा, तो इसको फिर हम लोग अपने साथ ही लेकर जाते हैं, अनाया को छोड़ जाते हैं इधर ही। पहले हम लोग जाएंगे जी टोयोटा के शोरूम जाएंगे। गाड़ी में थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रही है वो, स्टीम बन रही है उसके अंदर ना, जैसे ग्लास जो विंडो के ग्लास होते हैं उसके ऊपर बाहर देखने में प्रॉब्लम हो रही है। तो जब हस्बैंड कहते हैं कि पहले उधर जाते हैं, उनको ये दिखाते हैं कि क्या मसला हो रहा है। हम लोग समझ रहे थे कि शायद गाड़ी का जो फ़िल्टर होता है वो चेंज करवाने वाला है, लेकिन अब जाते हैं उधर तो फिर देखते हैं वो क्या कहते हैं। तो पहले हमने उधर जाना था, विंटर टायर चेंज करवा लिए थे हस्बैंड ने, और ये वाला काम करवाने के लिए हम लोग अब जा रहे थे। तो ये हम लोग टोयोटा के शोरूम में पहुंच गए थे, उधर उसको गाड़ी दिखानी थी। तो वो कहता है कि जी कोई मसला नहीं है, गाड़ी बिल्कुल ठीक है, फ़िल्टर भी बिल्कुल ठीक है, ये सिर्फ जो बाहर का वेदर इतना कोल्ड है ना उसकी वजह से ये प्रॉब्लम कर रही है। ये फिर इधर ये फ़िल्टर चेक कर रहा था, कहता कि चलो मैं देख लेता हूँ आप लोगों की तसल्ली के लिए। तो वो भी बिल्कुल ठीक था, मुझे उसने गाड़ी से बाहर निकाल दिया था <laughs> इतनी ठंड थी बाहर। और जी ये देखें कितनी बर्फ़ ही बर्फ़ आपको नज़र आ रही है ना चारों तरफ। यहाँ पे हमें तकरीबन 15 से 20 मिनट का टाइम लगा था। उसने चेक कर लिया था सारा, और एक दो चीज़ें उसने बताई थी कि ऐसे कर लेना तो फिर ये नहीं होगा। तो फिर हम लोग यहाँ से निकले और फिर हम गए वॉलमार्ट, जहाँ से हमने सामान ख़रीदना था। और वॉलमार्ट में मैंने अंदर मूवी नहीं बनाई, मैंने कहा मैं आपको घर जाके दिखा दूँगी कि क्या क्या ग्रॉसरी की काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हमें नहीं मिली, आटा नहीं मिला हमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी था जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं पिल्सबरी का, वो वाला आटा इधर ख़त्म हुआ हुआ था। तो फिर हस्बैंड कहते कि चलो मैं सुपर स्टोर पे चेक कर लूँगा, उधर अगर मिल गया तो। तो जी ये देखें, ये जो सामान मिला है फ़िलहाल हम तो लेकर आ गए हैं, और मैं अब आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या चीज़ें ली थी।
तो सबसे पहले शुरू करते हैं मीट से। ये जी चिकन चिकन ही लगा हुआ था उधर, बीफ वगैरह भी होता है, लेकिन हम लोग जब गए तो बीफ वगैरह कुछ भी नहीं था, चिकन ही रखा, लगा हुआ था। तो ये हमने चिकन ले लिया था, वो लेग्स थी और ये जो चिकन के पीस होते हैं पूरा लेग का, वो वाले ले लिए थे दो पैकेट। और ये चिकन का कीमा चाहिए था, ये भी ले लिया था। दो पैकेट लिए थे मैंने इसके भी। और ना बोनलेस चिकन के भी मैंने दो पैकेट लिए थे। ये देखें, ये है जी बोनलेस चिकन और ये मेरे ख्याल ऑफ़र पे लगा हुआ था, टू ट्वेंटी डॉलर के लगे हुए थे तो फिर हमने दो ही उठा लिए, ठीक है ना। इसके बाद जी हमने लिए है जी मुर्गियाँ ली हैं, दोनों दो ली हैं। अच्छा इधर ये ना इसके ऊपर स्किन लगी हुई मिलती है, बड़ी परेशानी हो जाती है, यकीन करें साफ़ करना हो ना फिर बड़ा ही मसला हो जाता है। तो फिर मैं बहुत कम ये वाला काम करती हूँ, ये वाला काम मेरे हस्बैंड ही करते हैं <laughs> वो ही उतारते हैं फिर इसकी स्किन। और जी लेस और ये चिप्स ले लिए थे बच्चों के लिए, ब्रेड थी, ये बर्गर वगैरह बनाने के लिए, और ब्राउन ब्रेड का एक पैक लिया था, दो मैंने वाइट ब्रेड के लिए लिए थे, और साथ में ही कुछ सिरप वगैरह लेने थे बच्चों के लिए। और ये मैंने अपने लिए ली क्योंकि मेरा गला बड़ा ख़राब हुआ हुआ है, रात को तो बहुत ज़्यादा कफ शुरू हो जाती है। साथ में जी रेड चिली का पाउडर ले लिया था और ये ले लिए थे पॉपकॉर्न का एक डब्बा ले लिया था, दही ले ली थी दो पैकेट, एक मैंने ली थी क्रीम की, आ, क्रीम का पैकेट लिया था एक मैंने, और जूस जैसे कि आपको पता है हरीम को पसंद है मैंगो जूस, तो ये उसके लिए ले लिए थे। और ये चॉकलेट ली थी, ये वाली वाइट इस बार हरीम मैडम लेकर आई हैं, देखें उसको पसंद आती है कि नहीं। और फेरेरो रोचर ली थी एक पैकेट, हमें भूख लग रही थी <laughs> हम लोग रास्ते में ही खा गए थे। <laughs> और ना जी फिर हम लोग आ जाते हैं जी इधर बीन्स की तरफ। ये नाश्ते के लिए जो मैं खाती हूँ, आपको पता है हम लोग इसके साथ लेते हैं, तो ये वाला है वो डब्बा, एक मैंने इसका ले लिया था और एक मैंने ये मिक्स बीन्स का लिया था। ये रहे सिक्स बीन्स होते हैं जो मैं इसकी सैलड बनाती हूँ, बहुत मज़े की इसकी सैलड बनती है। तो और साथ में मैंने ये कॉर्न ले लिया था और जी है पाइनएप्पल का एक डब्बा ले लिया था, मायोनीज़ थी, आलू थे और माल्टे थे, और ये लॉलीपॉप हरीम ने लिए अपने लिए, साथ में बनाना है। और जी वेजिटेबल्स हमें मिली नहीं, वरना मेरा इरादा था कि मैं वेजिटेबल्स भी लेके आऊँगी। ये मैंने जी लिए हैं ग्रेप फ्रूट, दो लिए हैं मैंने तो। और साथ है जी बेबी कैरेट्स हैं, अदरक लहसुन है क्योंकि उसको भी पीस के रखना है फ्रिज में, धनिया है, कुकम्बर है, हरी मिर्चें हैं और जी लेमन है और शिमला मिर्चें हैं, एप्पल ले लिए थे और अनियन ली हैं, और ये मैंने हनी ड्यू लिया है मेरे लिए जो मुझे पसंद है बहुत, मैं खाती हूँ, आपको पता है। तो जी ये थी मेरी ग्रॉसरी जो मैंने अभी ख़रीदी है। और ऑयल भी लेना था तो वो हम लोग लेकर आएंगे, फिर होलसेल से लेकर आएंगे, वहाँ से बड़ी वाली बोतल ले आते हैं हस्बैंड। राइस भी लेने थे तो वो भी उधर से ही ले आएंगे। और जी पहले तो ये देखें ना फ्रिज की तरह करते हैं सफाई। खाना मैंने आज बनाना नहीं था क्योंकि रात को जो मेरी दोस्त ने खाना भेजा था, चावल थे, बिरयानी वो रखी हुई थी, तो वही खाएंगे। तो अभी तो मैं फ्रिज की <laughs> साफ़ करती हूँ, इसमें सामान रखती हूँ। और जी ये गाजर का हलवा है, ये मेरी सिस्टर ने बना के दिया, बड़ा ही मज़े का। हम लोग नाश्ता इसी से करके गए थे सुबह। <laughs> अच्छा जी, जैसे कि मैंने बताया खाना तो बनाना नहीं था मैंने, हम लोग फिर रात को चावल शावल खा के जो रखे हुए थे वो खा के फिर हम लोग निकल गए थे बाहर बच्चों को लाइट शाइट दिखाने के लिए। ये क्रिसमस की और न्यू ईयर की लगी हुई थी लाइटें वगैरह, तो हमने कहा फिर चलते हैं बच्चों को लेके बाहर। और ये तो मेरे घर के पास ही उन्होंने बड़ा अच्छा सा डेकोरेट किया हुआ था, डॉगी शॉगी रखा हुआ था और बड़ा प्यारी सी लाइटें शाइटें लगाई हुई थी। तो चलें फिर आपको भी अपने साथ लेके चलती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि इधर ये लोग कितनी लाइटें वगैरह लगाते हैं। जब इनकी ये क्रिसमस और न्यू ईयर का दोनों इकट्ठे ही आ जाते हैं तो फिर ये लगी ही रहती हैं। अब आप लोग ये लाइटें भी देखते रहें और जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि जी आप बाद में फिर भूल जाते हैं और लाइक नहीं करते। और कमेंट्स करके बताइएगा आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। और जो मेरे चैनल पर नए हैं उनको बहुत बहुत सा welcome. और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दिया करें। ये देखिए जी लाइटें कितनी अच्छी लोगों ने लगाई हुई हैं। किसी ने बहुत हल्की सी लाइटिंग की हुई है, किसी ने बहुत ज़्यादा की हुई है। मैं भी आपको एक घर में लेके चलती हूँ, उधर हम लोग जाते हैं, दिखाती हूँ मैं आपको उन्होंने कितनी लाइट की हुई है। होए और लग रहा ही बड़ा ही खूबसूरत था उनका घर, माशाल्लाह उन्होंने बड़ा ही प्यारा सा सजाया हुआ था। ये देखें कहीं कहीं हल्की हल्की लाइट है, कहीं ज़्यादा लाइट लगी हुई है। अच्छा उन्होंने उस घर की जो मैं बात कर रही हूँ बहुत ज़्यादा उन्होंने लाइटिंग शाइटिंग की हुई थी। तो मैं मेरे हस्बैंड को कह रही थी कि जैसे हम लोगों के यहाँ शादी वगैरह होती है Pakistan में तो लाइटिंग वाले आते हैं लगाने के लिए, तो ये इनकी भी कोई लाइटिंग शाइटिंग लगाने वाले कोई आते हैं या ये ख़ुद इतनी ज़्यादा लाइट वगैरह लगाते हैं? तो खैर मुझे इसका जवाब नहीं मिला, हस्बैंड कहते मुझे ख़ुद को नहीं पता। <laughs> बात ही ख़त्म हो गई है ना। तो जी ये बस बड़ा प्यारा सा सजाया हुआ था, अब आप लोग बस देखते जाएं और इन्जॉय करते जाएं। और अच्छा जी एक बात और, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबने मेरा इतना साथ दिया और बस अब आगे भी ऐसे मेरा साथ देते रहना। मेरे जी पहले जो वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स होते हैं वो मेरे पूरे हो चुके हैं। हुआ <laughs> बड़ा मुश्किल होता है यार, ये भी एक अचीवमेंट होती है बहुत बड़ी। तो जी ये बिल्कुल आपके साथ से, आपकी मोहब्बत से मैं यहाँ तक पहुँची हूँ, आगे भी आपने मेरा साथ देना है ऐसे ही। तो जी एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। ये अल्लाह डॉगी कहाँ बोल रहा है?
अच्छा लगता है ना?
हम्म, बहुत प्यारा।
नो, मैं वैसे सकती आप मेरे लिए इधर सीखती और इधर ऐसे लाइट ला देती, फिर ये मेरा गार्डन बन जाता। ठीक है, वैसे सकती आप मुझे सीते रहती।
हम्म, चलो बस चलो गाड़ी में बैठो।
अच्छी लगी मुझे आते साथ साथ सुन ले।
हैं।
हम्म, मुझे अच्छी लगी है लाइट। मरे तो।
हम्म, हरीम वो देखो उधर क्या खड़ा हुआ, वो देखो अंदर।
तो पता इतना नाम पता नहीं तो बोल दे इतना नाम पता नहीं था। ओए क्या दिया?
एक मिनट एक मिनट।
बस अलाउ नहीं होता जल्दी आजकल।
हाँ।
अच्छा अच्छा तो देखो कितने अच्छे लड्डू होते साथ ओला चला हुआ है ना।
देख ली मैंने बेटा। हम्म। ये देखा आपने किस तरह इन्होंने सजाया हुआ था, कितना खूबसूरत लग रहा था। अच्छा इधर वैसे होता ही है, जैसे कोई शहर में एक जो होता है ना घर, वो उसने बड़ा ही अच्छी तरह सजाया हुआ होता है और लोग फिर ना दूर दूर से उसको देखने के लिए आ रहे होते हैं। बच्चों के लिए तो फिर आपको पता है ऐसी जगह बड़ी ही अच्छी लगती है उनको। तो फिर जी इतनी ठंड में बाहर निकले हैं तो फिर कॉफ़ी पिए बगैर तो नहीं घर जा सकते ना वापस। फिर मैंने हस्बैंड को कहा कि भाई कॉफ़ी पीनी है, बच्चे भी कहते हैं कि हमने भी लेनी है। फिर हम लोग आ गए थे टिम होटल में, इधर से हम लेंगे अब कॉफ़ी अपने लिए। बस अब इधर से लेते हैं कॉफ़ी और फिर चलते हैं घर, क्योंकि अनाया मैडम रोना शुरू हो गई हैं। उसको अब आ रही है नींद, क्योंकि रात के दस बज रहे हैं, तो बस अब उसको घर जाके सुलाते हैं और इधर से अब लेते हैं हमारी कॉफ़ी। और जी यही थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। और इसके साथ ही फिर मुझे दें इजाज़त, फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ, एक नए दिन के साथ। अपना रखिएगा ख्याल, अल्लाह हाफिज़।